Vivian Dsena के इतना ज़्यादा समझाने के बाद Eisha और Avinash में एक बार फिर से गंदी वाली लड़ाई हुई है। और या तो ये भी बात बोल सकते हैं कि इस रिश्ते में जो है, इस रिश्ते के धागे में जो है एक गांठ पड़ चुकी है। रिश्ता तब तक बहुत अच्छा लगता है जब गांठ ना पड़े, धागा भी तब तक बहुत अच्छा लगता है जब तक गांठ ना पड़े। और यही चीज़ें जो है अब देखने के लिए मिल रही हैं घर के अंदर। अभी Avinash और Eisha जो है तैयार हो चुके हैं। रवि किशन का अब जो शूटिंग है वो होने वाला है। मुझे नहीं लगता कि शायद इस बार जो है होने वाला है, क्योंकि काफ़ी लेट हो चुका है शूटिंग के लिए। बट अब जो है वीकेंड की वार की शूट हो रही है। वीकेंड के वार की शूट से रिलेटेड क्या क्या मुद्दे उठाए गए हैं इस बार, हर एक अपडेट जो है मैं अपनी वीडियो के जरिए आप लोगों को बताती रहूंगी। जैसे कि मैंने आप लोगों को पिछली वीडियो में भी बताया है कि Avinash और Eisha के बीच में जो है खाने को लेके एक बहस हुई, जहां पर उसने ये बात बोल दिया कि मेरा खाना कोई नहीं रोक सकता है, मैं कुकर से हाथ डाल के अपने हक का खाना, अपने हिस्से का खाना जो है वो ले लूंगा। इसके बाद जो है ये सब चीज़ें सबके सामने हो रही थी, तो विविन ने Eisha को भी बोला कि भाई सबके सामने ये चीज़ें करने की ज़रूरत नहीं है, मत किया करो। अब जो है Eisha और Avinash बेडरूम में बैठे हुए हैं, जहां पर Eisha ने जो है कुछ बातें शुरू की और Eisha ने बोला कि मैं कभी ये बातें नहीं बोलूँगी जैसे तूने गिव एंड टेक की ऐसी चीज़ें की कि भाई तू तू जा रही थी, मैं तेरे साथ जाने के लिए तैयार था, इसीलिए जो है मैंने सेव कर लिया, तू मेरे साथ जाने के लिए तैयार थी इसलिए मैंने नॉमिनेशन से तुझे सेव कर लिया, तू ना नपती जैसी कभी-कभी बातें करता है। तो Avinash को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आया और Avinash ने बोला कि देख, मैं कभी तेरे को किसी के साथ कंपेयर नहीं करता, अगर मैंने कंपेयर करना शुरू कर दिया ना तुझे तो तुझे बहुत ज़्यादा हर्ट होगा और, और तेरी बातें भी काफ़ी सारे ऐसे घर में लोगों के साथ मैच होती है। तो Eisha ने बोला कि अगर तू मेरे साथ तो ऊंची आवाज़ में या रूडली बात करेगा तो मैं अब तेरे से कभी भी बात नहीं करूंगी। तो इसका कहना ये है कि भाई तू मेरे को कंपेयर कर रही है, मैंने कभी भी कंपेयर नहीं किया, मैं कंपेयर कर सकता हूँ, बहुत सारी चीज़ें मैं बोल सकता हूँ और जिससे तुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगेगा। तो Eisha का कहना ये है कि हाँ तू कर सकता है और तू करता भी है, हर्ट कर सकता है, तेरे में इतनी कैपेसिटी है हर्ट करने की। तो ये बहस बसैया जो है इन दोनों के बीच में छिड़ चुका है। कहीं ना कहीं इस दोस्ती में जो है एक गांठ पड़ चुकी है, एक दोस्ती में जो है दरार छोटी सी दिखाई दे रही है। एक्चुअली में इन लोगों को ऐसा नहीं करना चाहिए, लोग इनको काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, पर बोलते हैं ना कि प्यार का दूसरा हिस्सा जो है वो लड़ाई ही होता है। तो जब आप एक दूसरे के ऊपर हक जमाने लगते हो, जब ऐसी चीज़ें करने लगते हो, तो पहले पहले तो सब चीज़ें अच्छी लगती हैं, फिर धीरे धीरे जो है उसकी चीज़ें बुरी लगने लग जाती है, ये ठीक करो, वो ठीक करो, ऐसा नहीं वैसा नहीं। तो जब तक एलिस थी इनको एक दूसरे में वो चीज़ दिखाई नहीं देती थी, तीन लोगों में ये फंसे रहते थे, तो इनका रिलेशन काफ़ी अच्छा दिखता था। अब जो है ये दोनों और भी ज़्यादा टाइम स्पेंड करने लग गए हैं, जिसके कारण ज़्यादा बातें होने लग गई हैं। तीसरे की कोई तीसरा बंदा जो है इनके बीच में है ही नहीं, जिसके कारण जो है दूरियां बढ़ रही हैं। इवन नज़दीक आना चाहिए, दूरियां बढ़ रही हैं। पर इन सब चीज़ों को देख के मुझे ऐसा ही लगता है कि अगर दो इंसान जैसे पति पत्नी भी हैं, उनके बीच में जो है आ, हमेशा गैप रहना चाहिए, तभी रिलेशन बहुत ज़्यादा अच्छा चलता है। अगर गैप नहीं है, ज़्यादा एक दूसरे से बात करोगे तो प्रॉब्लम जो है तुम लोगों को ही क्रिएट होगी, तो दूरी हो जाओगे। और जो इनके साथ हो रहा है, क्या है आप लोगों का कहना बताइए ज़रूर। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।